Welcome back दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ रसायन शास्त्र यानी कि chemistry का set paper 2। पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, एस ओ टू का आणविक द्रव्यमान होगा 30 यूनिट, 64 यूनिट, 32 यूनिट और 46 यूनिट। आप लोग को कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर को कमेंट करना है और लास्ट में 35 क्वेश्चन का स्कोर भी बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर होने वाला ऑप्शन नंबर बी यानी कि 64 यूनिट। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, बेंजीन का मूलानुपाती सूत्र क्या है? C six H six, C two H two, C H या फिर सी टू एच फोर। टू का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सी सिक्स एच सिक्स। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, एन टी पी पर एक मोल गैस का आयतन होता है 11.2 लीटर, 22.4 लीटर, 5.6 लीटर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 22.4 लीटर। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर 1 मोलरता, मोललता, नॉर्मलता या फिर मोल अंश। तो क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर होने वाला है मोलरता। एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को मोलरता कहेंगे। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 5, इनमें से कौन तापमान के स्थान पर परिवर्तित नहीं होता है? मोलरता, मोललता, नॉर्मलता या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर होना चाहिए मोललता, ये तापमान के साथ परिवर्तित नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर 6 का जवाब दीजिएगा, एक मोल कार्बन के दहन से उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा होगी 22 ग्राम, 50 ग्राम, 44 ग्राम या फिर 56 ग्राम। तो क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी यानी कि 44 ग्राम। अगला क्वेश्चन, अवोगाद्रो संख्या बराबर होगा six point zero two two into ten to the power twenty two, six point zero two two into ten to the power twenty three, six point zero two two into ten to the power twenty या फिर ten to the power twenty one. Right जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 7 का सही आंसर होगा ten to the power twenty three. अगला question, question number 8, sodium परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? One S square, two S square, two P six और थ्री एस वन या फिर ऑप्शन नंबर बी, सी या फिर डी।
जवाब दीजिएगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब आप लोग को क्या करना है, ऊपर का जो भी पावर में इन सबको प्लस करना है और देखना है कि सोडियम के एटॉमिक नंबर के बराबर है या नहीं। तो सोडियम जिसका सिंबल एन ए होता है, जिसका एटॉमिक नंबर इलेवन होता है, अब देखा जाए कि इलेवन हो रहा है कि नहीं, two two four six ten और वन इलेवन, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। वहीं पर क्वेश्चन नंबर नाइन का जवाब दीजिएगा कि क्वांटम संख्या एन बराबर थ्री और एल बराबर टू, ठीक है, वाली उपकक्षक क्या होगी, ठीक है, तो three S, three P, three D या फिर टू पी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि थ्री डी। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा question number ten, H E two S के पावर में वन विन्यास वाला परमाणु होगा B E L I B या फिर कार्बन। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि एल आई लिथियम। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन, इनमें से न्यूनतम ऊर्जा वाला उपकक्षक कौन सा है? न्यूनतम ऊर्जा वाला उपकक्षक आप लोग को बताना है, three D, four S, four P या फिर फाइव एस। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि फोर एस। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, मैक्स मैग्नीशियम जिसका परमाणु संख्या ट्वेल्व होता है और परमाणु द्रव्यमान ट्वेंटी फोर होता है, इसमें प्रोटॉन की संख्या बताना है। तो जितने परमाणु संख्या होता है, ठीक है, उनका सॉरी जितना परमाणु संख्या होता है उतना ही प्रोटॉन की संख्या होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। और यहीं पर अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए न्यूट्रॉन की संख्या निकालना है तो द्रव्यमान संख्या को परमाणु संख्या से घटा देना है, तो इसमें न्यूट्रॉन की संख्या कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन के हाइड्रोजन परमाणु के प्रथम बोर कक्षक की त्रिज्या क्या होगा, zero point six two nine angstrom या फिर zero point five two nine angstrom, zero point four two nine angstrom या फिर zero point three two nine angstrom. तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि zero point five two nine angstrom. अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा question number fourteen, three M H Z आवृत्ति वाले रेडियो तरंग की तरंगदैर्ध्य होगी, तो कितना तरंगदैर्ध्य होगी, one hundred M, three hundred M, one hundred nanometre या फिर थ्री हंड्रेड नैनोमीटर, ठीक है, hundred metre, three hundred metre, hundred nanometre या फिर थ्री हंड्रेड नैनोमीटर। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि हंड्रेड मीटर। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, निम्न में से किस आयन का आकार सबसे बड़ा होता है? मैग्नीशियम जिसका टू प्लस है, ऑक्सीजन जिसमें टू माइनस है, एल्यूमिनियम जिसमें थ्री प्लस है या फिर फ्लोरीन जिसका वन माइनस है, सिंगल माइनस है।
देखिए प्लस चार्ज का मतलब है टू प्लस चार्ज का मतलब दो आयन इन्होंने दान में दिया है, और सिंगल टू माइनस चार्ज का मतलब है कि दो इलेक्ट्रॉन इन्होंने कैरी लिया है किसी से। तो जब इलेक्ट्रॉन लिया जाता है तो माइनस का चार्ज आता है, और इलेक्ट्रॉन जब दिया जाता है तो उस कंडीशन में प्लस का चार्ज आता है। ठीक है, तो 15 का सही आंसर जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन में 15 का सही आंसर होगा ऑक्सीजन, जिसमें टू माइनस चार्ज है। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा 16, किस समूह के तत्वों को हैलोजन के नाम से जाना जाता है? ग्रुप 16, ग्रुप 17, 13 या फिर 15 हैलोजन। तो क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 17। वहीं पर 18 ग्रुप को क्या बोला गया है? तो 18 ग्रुप को नोबेल गैस या फिर जीरो जीरो गैसेस या फिर इनर्ट गैस के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में किस विन्यास की आयनन ऊर्जा अधिकतम है? तो N S square N P square या फिर N S square N P cube, N S square N P six या फिर ऑप्शन नंबर डी। तो 17 का राइट आंसर होना चाहिए option number C, N S square N P six. अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, एक तत्व जिनकी परमाणु संख्या 35 है को आवर्त सारणी के किस आवर्त में रखा जाएगा? 3, 4, 2 या फिर 1। तो 18 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 4। अगला क्वेश्चन 19, निम्नलिखित में किसकी विद्युत ऋणात्मकता अधिकतम है? फ्लोरीन, क्लोरीन, नाइट्रोजन या फिर ऑक्सीजन। तो 19 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा क्वेश्चन नंबर 20, आधुनिक आवर्त सारणी में समूह की संख्या कितनी है? तो समूह की संख्या यहाँ पे पूछ रहा है 15, 10, 18 या फिर 20। तो हम लोग जानते हैं समूह की संख्या कितना है, 18, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, एक ही ताप और दाब पर सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है, यह नियम है चार्ल्स का नियम, बॉयल का नियम, अवोगाद्रो का नियम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 21 का सही आंसर होने वाला है option number C, option number C यानी कि अवोगाद्रो का नियम। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन है P V equal to N R T, ये आपका समीकरण किनका है? आदर्श गैस का समीकरण है, वास्तविक गैस समीकरण, प्राथमिक गैस समीकरण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, आदर्श गैस समीकरण। अगला क्वेश्चन, गैस स्थिरांक आर का सांख्यिक नाम सॉरी सांख्यिक मान निर्भर करता है।
गैस स्थिरांक आर का सांख्यिक मान निर्भर करता है गैस की प्रकृति पर, गैस के तापमान पर, गैस के दाब पर या फिर माप की इकाइयों पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि माप की इकाइयों पर। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, वह गैस जो सभी ताप एवं दाब पर गैस के नियमों का पालन करती है उसे कहते हैं वास्तविक गैस, आदर्श गैस, अक्रिय गैस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आदर्श गैस। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, एन जिसको नंबर बोला गया है, मोल वास्तविक गैस के लिए वॉन्डर वॉल समीकरण होगा। तो चार ऑप्शन में से क्या इसका सही आंसर है बताइए, ऑप्शन कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए इसका right answer. Question number twenty five का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, क्वेश्चन है आप लोग के सामने, तीस डिग्री सेल्सियस ताप एवं एक बार दाब पर वायु के पाँच पाँच सौ डेसीमीटर क्यूब आयतन को 200 डी एम क्यूब तक संपीड़ित करने के लिए कितने न्यूनतम दाब की आवश्यकता होगी? 3.5 बार, 2.5 बार, 700 बार या फिर 900 बार। क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 2.5 बार। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, V upon T equal to स्थिरांक है, चार्ल्स का नियम, बॉयल का नियम, आवोगाद्रो का नियम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 27 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चार्ल्स का नियम। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा तत्व बेरिलियम के साथ विकर्ण संबंध प्रदर्शित करता है? मैग्नीशियम, सोडियम, एल्यूमिनियम या फिर कैल्शियम। तो 28 का राइट आंसर होगा एल्यूमिनियम, यानी कि ए एल। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन उभयधर्मी हाइड्रोक्साइड है? L I O H, N A O H, C A O H का होल ट्वाइस या फिर बी ई ओ एच का होल ट्वाइस। तो 29 का राइट आंसर होगा option number B, beryllium O H का होल ट्वाइस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी, किस हाइड्रोक्साइड की क्षारीय शक्ति अधिकतम है? N A O H, L I O H, C A O H का होल ट्वाइस या फिर के ओ एच। तो थर्टी का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला question thirty one, S block तत्वों का बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा N S one, N S two, N S one minus two या फिर ऑप्शन नंबर डी।
तो थर्टी वन का राइट आंसर होगा option number C N S one minus two. Next question का जवाब दीजिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। ये आपका C H three C H two C H two C N C L and C H O का I U P A C नाम क्या होगा? तो सबसे पहले इनका स्ट्रक्चर पहले बना लीजिएगा। स्ट्रक्चर बनाने के बाद देखिएगा कि कितनी कार्बन है, ठीक है, चार कार्बन है या फिर पाँच कार्बन है। अगर चार कार्बन है तो ब्यूट होगा और पाँच कार्बन है तो पेंट होगा। उसके बाद देखना है कि किसी कार्बन के कार्बन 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 के बीच कितना बॉन्ड है। अगर सिंगल बॉन्ड है तो ए एन ई लग जाएगा, डबल बॉन्ड है तो ई एन ई लग जाएगा और ट्रिपल बॉन्ड है तो वाई एन ई लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखना है कि ब्रांचेस अगर आ, सीरीज में है कॉम्बिनेशन तो ब्रांचेस सीरीज में कितने में ब्रांचेस निकला हुआ उसका यहाँ पर डिजिट आ जाएगा। इस प्रकार से थर्टी टू का राइट आंसर होगा ऑप्शन में बी यानी कि टू क्लोरोपेंटेन, इसका राइट आंसर हो जाएगा टू क्लोरोपेंटेन। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, इनमें से कौन इलेक्ट्रॉन रागी है? N H three, C L minus, O H minus या फिर बी एफ थ्री। तो थर्टी थ्री का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी यानी कि क्लोरीन माइनस सी एल। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, ये आप लोग का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। मीथेन अणु में कार्बन परमाणु का संकरण क्या है? S P three, S P two, S P या फिर S P three D, D one भी लिख सकते हैं या फिर एस पी डी ओनली है, एस पी थ्री डी। तो थर्टी फोर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एस पी थ्री। अगला question, question number thirty five और लास्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन प्लस वन प्रभाव दर्शाता है? C H three, chlorine minus, C H two या फिर एन ओ टू, सॉरी यहाँ पे एन एच टू है और एन ओ टू। तो थर्टी फाइव का राइट आंसर होगा C H three, option number A. चलिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, थैंक यू.